Hello friends, welcome to my YouTube channel Educate Desk आपका मेरे YouTube channel Educate Desk के स्वागत है देखिए, आज के video में हम Teaching Approaches के बारे में सीखेंगे Approach क्या होता है? Approach का मतलब होता है दृष्टिकोन मतलब के Teaching का जो दृष्टिकोन है, किस दृष्टिकोन से पढ़ाना चाहिए उसके बारे में Inductive and Deductive Method of Teaching को डिसकस करेंगे यहाँ पर ठीक है, Inductive Method और Deductive Method को हम हिंदी में आगमन और निगमन विधी बोलते हैं ठीक है, Inductive का मतलब होता है आगमन और Deductive का मतलब होता है निगमन ठीक है, देखिए यहाँ पर इसके दो पार्ट किये गए है, Inductive और Deductive तो Inductive Method of Teaching क्या है और Deductive Method of Teaching क्या है यह यहाँ पर आप इसको अच्छी तरह से समझिए देखिए, आप Basically एक Concept समझ लिजे इस चीज़ का कि Inductive Method जो होता है वो जो जिसकी सोच बच्चों की तरह होती है या Actual में बच्चे होते है उसके लिए जो है यह Inductive Method of Teaching यूज क्या जाता है पढ़ाने में और जिसकी सोच बड़ाओं की तरह होती है या जो बड़े लोग है उसके लिए जो है Deductive Method of Teaching अपनाई जाती है ठीक है देखिए यह जो इसका Method क्या है कि जो Inductive Method of Teaching में सबसे पहले जो है Example दिया जाता है उसके बाद फिर Rule के बारे में Discuss गया जाता है जैसे कमाल लिया जाएक मैंने एक Example दे दिया कि I am a boy या फिर he goes to school तो यह पहले Example दे दिया उसके बाद फिर बच्चों को हमने बताया कि यह जो है Present Indefinite Tense में है और go के साथ ES इसलिए लगा है क्योंकि यह Indefinite में है तो बच्चे जो है आराम से समझ सकते हैं जबके बड फिर Example के भी Direct अगर हम Rules Regulation बता देंगे, Grammar बता देंगे तो वो समझ सकते हैं ठीक है तो आपको यह समझ में आ गया होगा कि Example to Rule और Rule to Example में क्या फरक है इसी तरह से Simple to Complex हैं जैसे बच्चे तो बच्चे होते हैं यह बच्चों की जो सोच होती हैं तो उसके हिसाब से उनक हम hard बता देते हैं और जानते हैं कि Simple तो जानता ही होगा या जान लेगा बाद में ठीक है इसी तरह से known to unknown का मतलब है कि बच्चों को अगर बच्चे पहले से ही कोई चीज जानते हैं उसके बाद उससे related अगर कोई चीज अगर उसको बताते हैं तो बच्चे अच्छी तरह स मतलब specific जिससे कुछ खास चीज है और मैंने एक example दिया बच्चे को कि देखो तुमारे पास एक कुट्ता है और यह भूग रहा है तो इसका मतलब बच्चों को यह समझ में आया कि कुट्ता जो मेरे पास है वो भूगता है फिर बाद में उसको बताएं कि नहीं जिसके पास जो कुट्ते जितने भी होते हैं उसकी आदत होती हैं कि वह भूगते हैं तो यह specific to general हुआ इसी तरह से बड़े लोगों को यह भी बता जाता है कि सारे कुट्ते जो हैं भूगते हैं तो generally उसको बता दिया फिर specific करके भी किसी चीज को हम बता सकते हैं कि देखो यह कुट्ता जो है especially इस तरह से मतलब कि आवाजें निकाल रहा हैं जो अलग हट करके हैं ठीक हैं इसी तरह से bottom-up approach जो होता है वो inductive method में आता है जो नीचे से bottom से लेकर के अप्रोच करते हैं और जो deductive method है वो daw up top-down approach है यह उपर से लेकर के नीचे तक आते हैं इसी तरह से concrete to abstract हैं कि कोई बच्चा है उसको अगर image बना करके या देखा करके अगर उसको किया जाए या चूँ करके उच्हों किया जाए तो वो अच्छी तरह से समझ सकता है या पाचान सकता है और बाद में फिर उसके बारे में विशेश्था हैं बढ़ाई जाए तो यह concrete जो होता है वो heaven is un अमूर्थ का मतलब जो आइडियाज हैं जिसको छू नहीं सकते हैं महसूस कर सकते हैं ठीक है इसी तरह से जो है डिटक्टिव मेथड में आता अफ्स्ट्रेक्ट टू कंक्रीट को मतलब कि जो आइडियाज पहले हम बताते हैं उसके बाद फिर उसको मतलब कुछ चीज़ें द क्लासेस में डिटक्टिव मेथड फेमर्स हैं ठीक है और मैंने सारा जो इस टॉपिक का डिसकसी मनलब के बच्चों और बड़ों को लेकर के किया है ताके यह आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए ठीक है तो मुझे उम्मीद है कि यह जो कुछ भी मैंने बताया है आप अरिश्टोटल ने इस मैथड को पढ़ाने के मैथड को सेट किया है ठीक है उम्मीद है कि आपको यह वीडियो में जो कुछ भी मैंने बताया है समझ में आ गया होगा अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी जिये थैंक यू थैंक यू रही मच्छ